Hello guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम पढ़ेंगे रेक्टेंगुलर बेस्ड क्वेश्चन, ठीक है, ये आज हम पढ़ेंगे। अभी तक हमने क्या क्या देख लिया? सर्कल वाले देख लिया, ठीक है। फिर क्या देखा था हमने? स्क्वायर देखा था, ठीक है। फिर क्या देखा था हमने? ट्रायंगल देखा था, ठीक है। अब हम क्या देखेंगे? रेक्टेंगल देखेंगे, मतलब ये देखेंगे, ठीक है। हमेशा रेक्टेंगल की ये क्या रहती है? लॉन्गर साइड रहती है, ये क्या रहती है? स्मॉलर साइड। ये बड़ा वाला भाग रहता है, ये क्या रहता है? छोटा वाला भाग, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। अब इसमें किस किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं रेक्टेंगुलर में? तो इनसाइड, आउटसाइड, और इसमें भी क्या रहता है? इनसाइड प्लस आउटसाइड, ठीक है। इसमें भी तीन तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। अब किस किस तरीके से हम रेक्टेंगल पे बैठा सकते हैं? तो तीन तरीके से बैठा सकते हैं, ठीक है। ये रेक्टेंगल, ये रेक्टेंगल, ये रेक्टेंगल, ठीक है। सबसे पहले तो दो दो व्यक्ति बैठ जाएंगे, ठीक है। फिर चारों क्या है, कॉर्नर पे बैठ जाएंगे और चार कहाँ बैठ जाएंगे? मिडिल पे, ठीक है। उसके बाद तीन व्यक्ति यहाँ पे बैठे हैं, एक एक व्यक्ति यहाँ पे। अगर मैं बात करूँ इन साइड वाले की और आउटसाइड वाले की, ठीक है, अलग अलग, ठीक है। अगर इन साइड पूछा जाएगा तो ये पूछा जाता है, ये पूछा जाता है। अगर आउटसाइड पूछा जाएगा तो ये पूछा जाएगा और ये पूछा जाएगा। पर जब भी कुछ व्यक्ति केंद्र की ओर देखते हैं और कुछ व्यक्ति केंद्र के बाहर की ओर देखते हैं, मतलब इन दोनों का जब भी मिक्सचर पूछा जाएगा तो हमेशा ये वाला भी पूछा जाता है, ठीक है। तो अब हम इन साइड और आउटसाइड में क्या क्या पढ़ेंगे? ये पढ़ेंगे और ये पढ़ेंगे। पर जब हम दोनों का मिक्सचर पढ़ेंगे, कुछ व्यक्ति केंद्र की ओर, कुछ व्यक्ति केंद्र के बाहर की ओर, तब हम ये वाला भी पढ़ेंगे, ठीक है। हम कौन कौन सा पढ़ेंगे अभी? ये दो दो वाला पढ़ेंगे, ठीक है, और ये तीन व्यक्ति यहाँ और एक व्यक्ति बीच पे, ठीक है। इन साइड और आउटसाइड में यही पूछा जाएगा। पर जब भी हम दोनों को मिला के पढ़ेंगे, जब इन साइड और आउटसाइड दोनों एक साथ पढ़ेंगे, तब क्या रहेगा? ऐसे वाला भी पूछा जाता है, ठीक है, ये ऐसे पूछा जाएगा, ठीक है। जब भी सिंपल पे वैसे ही बन बन भी सकता है सिंपल पे, पर ये पूछा नहीं जाता है, ठीक है। सभी व्यक्ति केंद्र की ओर देखते हैं तो ये वाला इन साइड और आउटसाइड में नहीं पूछा जाता है, ठीक है। ये दोनों के मिक्सचर में पूछा जाता है। तो अब हम कौन सा पढ़ेंगे? ये वाला और ये वाला। तो चलते हैं हम अपने क्वेश्चन की तरफ। ये रहा हिंदी पे, ठीक है। आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं ताकि आप लोगों को आगे पढ़ने में इसे दिक्कत ना आए, ठीक है। अब चलते हैं हम इंग्लिश की तरफ। इंग्लिश पे ये रहा क्वेश्चन, ठीक है। क्या लिखा हुआ है देखो, एट पर्सन कौन कौन से बंदे लिखे हुए हैं, A B C D E F G H. आप लोगों को ए बी सी डी की जगह कुछ नाम भी दे सकता है एग्जाम में, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, आर सिटिंग अराउंड है रेक्टेंगुलर टेबल। तो हमने क्या किया, एक रेक्टेंगल टेबल बना लिया, ठीक है। अब आगे क्या बोल रहा है, दो Two person are sitting in each side. अब दो दो व्यक्ति कहाँ बैठे हुए हैं, प्रत्येक भाग में दो दो व्यक्ति इसने बैठा दिया, ठीक है। अब आगे क्या बोल रहा है, and they all are facing towards the centre. सभी व्यक्ति कहाँ देख रहे हैं, केंद्र की ओर देख रहे हैं, ठीक है। अब क्या बोल रहा है देखो, B sits fourth left of H. अब मैंने लिख लिया बी कहाँ बैठा हुआ है, फोर्थ लेफ्ट पे किसके, एच के, ठीक है। अब मैं क्वेश्चन कहाँ से स्टार्ट करूँगी, तो जब भी हम rectangle वाला क्वेश्चन पढ़ा बनाते हैं तो हमें सबसे पहले क्या देखना रहता है कि ऐसा कोई व्यक्ति का नाम दिया है जो क्या है लॉन्गर साइड पे बैठ रहा है या फिर जो क्या है स्मॉलर साइड पे बैठ रहा है, ठीक है। सबसे पहले हम ये चेक करेंगे। अगर हमें वो दिख गया, मान लो कोई लॉन्गर साइड पे बैठा हुआ है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, एक बार यहाँ ले लेंगे उस व्यक्ति को, एक बार यहाँ ले लेंगे, ठीक है। अगर हमें लॉन्गर साइड नहीं बोलेगा, स्मॉलर साइड बोल देगा, तब हम क्या करेंगे, स्मॉलर साइड पे एक बार यहाँ ले लेंगे, एक बार यहाँ ले लेंगे, ठीक है। अगर इत्तेफाक से अगर ऐसा हो गया बाई चांस कि कुछ भी नहीं पता हुआ तो हमें क्या रहेगा, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, एक एक बार यहाँ लेके चलना पड़ेगा, एक एक बार यहाँ लेके चलना पड़ेगा, ठीक है। उसमें से भी एक कैंसिल हो जाता है। और कुछ ऐसा क्लू आपको हमेशा ऐसा होगा कि देगा ही कि वो लॉन्गर साइड पे बैठा है या स्मॉलर साइड पे, फिर वो आपको क्लू डायरेक्टली दे दे या इनडायरेक्टली दे दे, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। ये ऐसा बहुत कम होता है कि आप लोग को ये नहीं पता रहेगा कि वो बड़ी वाली भाग में बैठा हुआ है कि छोटे वाले भाग में बैठा हुआ है, ठीक है। कहीं ना कहीं पे ऐसा ज़रूर लिखा होगा, तो परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। कहीं ना कहीं पे ज़रूर दिया होगा ये, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, क्वेश्चन को लिखना स्टार्ट करते हैं। बस इतना ध्यान रखेंगे, लॉन्गर सेट पे आया तो एक बार इस तरफ, एक बार इस तरफ, स्मॉलर पे आया तो एक बार इस तरफ, एक बार इस तरफ, ठीक है। ये मैंने बता रखा है ना आप लोगों को, पहले हम दो डायग्राम क्यों बना के चलते हैं, ठीक है। अगर आप लोगों ने पुराने वीडियो नहीं देखे हो तो प्लीज़ उसे जाकर देख लेना, ठीक है, इससे आप लोग को बेहतर समझ आएगा। अब देखो हमने ये बना लिया, बी क्या है, fourth, B sits fourth left of H, B का है एच के चौथे बाएं पे बैठी हुई है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है देखो, बी लिख दिया, एच लिख दिया, फिर कॉमा लिख दिया, तो उसके बाद जो इन्फॉर्मेशन दी वो किसके लिए यूज़ हो रही है, बी के लिए, ठीक है। ये भी मैंने आप लोग को पुराने वीडियोज़ में बहुत अच्छे से समझा रखा है, ठीक है। अब क्या हो गया देखो, अब किसकी बात हो रही है, बी की, तो अब आगे क्या बोल रहा है, सेकेंड राइट ऑफ सी, मतलब बी ही वो व्यक्ति है जो क्या है सी के सेकेंड राइट पे है, ठीक है। इतनी इन्फॉर्मेशन हमने नोट कर ली। अब क्या बोल रहा है, D is neighbour of G, तो भाई क्या बोल रहा है कि डी क्या है, किसका पड़ोसी है, जी का पड़ोसी है, ठीक है। डी क्या है, जी का पड़ोसी है। अब क्या बोल रहे हैं, H sits opposite to that person, मतलब एच उस बंदे का विपरीत बैठा हुआ है जो क्या है, who is second right of E, मतलब यही बंदा क्या है, ई के सेकेंड राइट पे। हमें नहीं पता ये बंदा कौन है, एक्स वाई जेड कुछ भी हो सकता है, हमें नहीं पता, ठीक है। इसके कहने का मतलब ये है कि एच के जो अपोजिट पे बैठा होगा, एच के जो अपोजिट पे बैठा होगा वही बंदा क्या रहेगा, ई के सेकेंड राइट पे भी वही बंदा है, ठीक है। H sits opposite to that person, H उस बंदे के विपरीत बैठा हुआ है, हु इज़ जो क्या है Second right of E, E के दाएं दूसरे पे बैठा हुआ है, ठीक है। इतनी इन्फॉर्मेशन हमने अपनी लैंग्वेज में इसे लिख लिया, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म में। अब क्या बोल रहा है, G sits opposite to B. अब क्या बोल रहा है कि जी कहाँ बैठा हुआ है, अपोजिट पे है बी के, हमने लिख लिया, ठीक है। अब बोल रहा है H sits at longer side. अब इसने बता दिया कि एच कहाँ बैठा हुआ है, लॉन्गर साइड पे। एक बार हमने यहाँ पे लिख लिया तो दूसरी बार हम कहाँ पे लिख लेंगे, यहाँ पे लिख लेंगे, ठीक है। ये दो डायग्राम हम बना के चलेंगे। ऐसा हम क्यों नोट करके रखते हैं अपनी इन्फॉर्मेशन को, ऐसा हम इसलिए नोट करके रखते हैं ताकि बार बार हमें क्वेश्चन पे जाना ना पड़े और उस लाइन को ढूंढना ना पड़े जो क्या है हमने जहाँ पे हम क्या पहुँचे हैं, ठीक है, उस लाइन को हमें ढूंढना ना पड़े। हम क्या करेंगे, डायरेक्ट इतनी इन्फॉर्मेशन लिख ली, शॉर्ट फॉर्म में हमने लिख लिया, अब जो होते जा रहे हैं हम उसे टिक करते जाएंगे, ठीक है। तो चलिए अब हम अपने क्वेश्चन को स्टार्ट कर देते हैं। अब हमें इस क्वेश्चन से कुछ भी लेना देना नहीं है, ठीक है। अब हम डायरेक्ट अपना क्या करेंगे, सॉल्व करना स्टार्ट कर देते हैं। क्या बोला है, एच के फोर्थ लेफ्ट पे कौन आ जाएगा, बी। अब एच के फोर्थ लेफ्ट पे बी आना है तो ये क्या हो जाएगा, एच का लेफ्ट साइड, ठीक है। आप अपने आप को रख के यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। एच का फोर्थ लेफ्ट मतलब ये पहला लेफ्ट, ये दूसरा लेफ्ट, ये तीसरा लेफ्ट और ये चौथा लेफ्ट बी, ठीक है। वैसे ही एच का ये पहला, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा लेफ्ट बी, ठीक है। इतनी इन्फॉर्मेशन को हमने क्या किया, नोट करके रख लिया। अब क्या बोल रहा है, ये वाली इन्फॉर्मेशन तो हो गई। अब क्या बोल रहा है, सी के सेकंड राइट पे बी है। अगर मैं सी यहाँ ले लूँ और ये क्या है, सेंटर की ओर देख रहा है, ठीक है, सेंटर की ओर देख रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, सी का लेफ्ट साइड हो जाएगा। आप अपने आप को रख के देख लीजिएगा, ठीक है। ये क्या हो गया, सी का सेकंड लेफ्ट हो गया। तो लेफ्ट पे आएगा क्या, नहीं, तो हमें कहाँ लेना है, राइट पे, तो हम कहाँ ले लेंगे, यहाँ पे, ठीक है। कहाँ पे, यहाँ पे। सी का ये फर्स्ट राइट और ये सेकेंड राइट पे कौन आ गया, बी आ गया, ठीक है। वैसे ही यहाँ पे सी, सी का ये फर्स्ट राइट और ये सेकेंड राइट पे कौन आ गया, बी, ठीक है। तो इतनी इन्फॉर्मेशन हो गई। अब बी, सी और एच से कुछ इन्फॉर्मेशन दिख रही है क्या, अब ये तो डी जी का आ गया तो ये तो नहीं आएगा, ठीक है। अब देखो एच का लिखा हुआ है, एच अपोजिट है, मतलब एच यहाँ पे कौन बंदा आएगा, जो क्या है ई के सेकेंड राइट पे है, ठीक है। अब ई इस तरफ आएगा कि ई इस तरफ आएगा, तो अगर मैं ई को यहाँ पे ले लूँ तो ये सेंटर की ओर देख रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, इसका लेफ्ट साइड, पर हमें तो चाहिए राइट, तो ई यहाँ पे आएगा क्या, नहीं, ई कहाँ पे आएगा, यहीं पे ही ई आएगा, ठीक है, यहीं पे ही क्या कौन आ जाएगा, ई आ जाएगा, ठीक है। वैसे ही एच उस बंदे के अपोजिट है जो ई के सेकेंड राइट है, तो एक बार ई इधर ले लिया, एक बार ई इधर ले लिया, ये क्या है इसका लेफ्ट साइड, तो यहाँ पे आएगा क्या, नहीं, तो ई कहाँ पे फिक्स हो गया, इसके दूसरी वाली जगह पे, ई कहाँ पे फिक्स हो गया, यहाँ पे, ठीक है। ये लिख लिया हमने।
ये इन्फॉर्मेशन हो गई, ये इन्फॉर्मेशन हो गई, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, देखो जी अपोजिट है बी के, तो बी ये रहा, बी के अपोजिट हमने लिख लिया जी, बी ये रहा, बी के अपोजिट लिख लिया हमने जी, ठीक है। इतनी इन्फॉर्मेशन हमने लिख ली। अब बोल रहा है यहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन डी नेबर है किसका, जी का, तो डी यहाँ पे आ गया, डी कहाँ पे आ गया, डी नेबर है जी का। अब देखो जी का इस तरफ तो एच आ रहा है, इस तरफ सी आ रहा है, मतलब यहाँ पे डी नेबर आ रहा है क्या जी का, नहीं, मतलब ये वाला डायग्राम क्या हो जाएगा हमारा, गलत हो जाएगा, ठीक है। तो हम इसको नहीं लिखेंगे, ठीक है। ये वाला ऊपर वाला डायग्राम हमारा सही आ गया। अब बचे कौन, बचे कौन, ए बचा और एफ बचा, ठीक है। A B C D E F G S थे, तो ए और एफ बचे हुए हैं। अब ए और एफ से हमारे पूरे इस क्वेश्चन में कहीं भी कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं दी हुई है, मतलब ए और एफ को हम नहीं बता सकते। मतलब ए अगर यहाँ पे आ गया तो एफ यहाँ पे आ जाएगा, ठीक, और एफ अगर यहाँ पे आ गया तो ए यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। मतलब ये दोनों ए और एफ क्या चलेंगे, फ्लक्चुएट चलेंगे, ठीक है। ए की जगह पे एफ आ सकता है, एफ की जगह पे ए आ सकता है, हमें नहीं पता, ठीक है। अगर मैं पूछूं क्वेश्चन, मान लो अगर ऐसा है कि एच किसके विपरीत बैठा हुआ है, ठीक है, एच के अपोजिट पे कौन बैठा हुआ है, तो ऑप्शन में या तो ए और एफ ऐसा लिखा रहेगा, या तो ए या तो एफ, या फिर क्या लिखा रहेगा, कैन नॉट बी डिटरमाइंड, ठीक है, हम निर्धारित नहीं कर पाएंगे, ठीक है, कैन नॉट बी डिटरमाइंड, हम निर्धारित नहीं कर पाएंगे, ठीक है, ऐसा लिखा रहेगा। तो ये क्या रहेगा, ये हमारा डायग्राम क्या हो गया, फिक्स हो गया, ठीक है। दो बंदे फ्लक्चुएट चल रहे थे, ए और एफ, ठीक है। बाकी इन्फॉर्मेशन से हमने क्या किया, इसको अरेंज कर लिया। अब चलते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को समझ आ चुका होगा, ठीक है। अब चलते हैं हम अपने दूसरे क्वेश्चन की तरफ। दूसरा क्वेश्चन ये रहा HINDI पे, ठीक है। आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए। अब चलते हैं हम अपने इंग्लिश के क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। इंग्लिश का ये रहा, क्या बोल रहा है, एट पर्सन, अब इसमें भी आठ व्यक्ति बैठे हुए हैं, ठीक है। L M N O P Q R S, ठीक है, आठ व्यक्ति are sitting in a rectangular table. अब ये कहाँ बैठे हुए, rectangular टेबल पे, ठीक है, हमने बैठा लिया। And they all are facing inside, सभी कहाँ देख रहे हैं, अंदर की ओर, ठीक है। और क्या बोला, three persons are sitting in each longer side, मतलब प्रत्येक लंबे वाले भाग में कौन बैठा हुआ है, तीन व्यक्ति बैठे हुए हैं, ठीक है। प्रत्येक लंबे वाले भाग में तीन व्यक्ति बैठे हुए हैं, तो एक देखो ये हम क्या करेंगे, एक दो और ये तीन, एक दो और ये तीन, छः व्यक्ति तो हो गए, तो बचे दो व्यक्ति कहाँ जाएंगे, यहाँ पे, ठीक है, इतना। और सभी कहाँ देख रहे थे, सेंटर की तरफ, ठीक है। अब फिर से मैं यही कहूँगी कि अभी आगे इन, जो इन्फॉर्मेशन हम क्वेश्चन पढ़ेंगे उसमें कहीं ना कहीं पे लिखा होगा कि वो लॉन्गर साइड पे है कि स्मॉलर साइड पे। और जब भी ऐसा क्वेश्चन देता है, मैं आप लोगों को बता दूं, हमेशा वो स्मॉलर साइड से ही स्टार्ट करता है, ठीक है। हाँ, वो कहीं ना कहीं पे ऐसा लिखा रहेगा कि वो स्मॉलर साइड पे ही बैठा रहेगा, ठीक है। तो आप इस तरफ लें या इस तरफ लें, ठीक है, इस तरफ बैठाएं किसी को या इस तरफ, बात क्या है एक ही है, ठीक है। वो कभी भी आपको तीन व्यक्ति वाले में नीचे पे नहीं दिया रहेगा, ठीक है, क्योंकि इस पे हमारा तीन डायग्राम बनेगा और कभी भी ऐसा नहीं होता है, ठीक है।
तो हमेशा आपको इस वाले क्वेश्चन में क्या दिया रहता है, स्मॉलर साइड पे कोई ना कोई बैठा हुआ रहता है, ठीक है। अगर कभी दे दे कि लॉन्गर साइड पे बैठे हुए हैं तीन व्यक्ति और नीचे पे ही किसी व्यक्ति की इन्फॉर्मेशन दे दे, तो हमें क्या करना पड़ेगा, तीन डायग्राम लेके चलना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और ऐसा होगा कि स्टार्टिंग पे ही एक दो डायग्राम तुरंत तुरंत कट जाएंगे, ठीक है, पर ऐसा होता नहीं है, ठीक है। ऐसा होता नहीं है कि कभी भी आपको इस टाइप वाले क्वेश्चन में नीचे से स्टार्ट करना पड़े, हमेशा आपको यहीं से ही स्टार्ट करना को देगा, ठीक है। स्मॉलर साइड पे ही आपको कोई ना कोई व्यक्ति का बोला रहेगा, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं क्वेश्चन को। आगे क्या बोल रहा है, देखो यहाँ तक का हो गया कि three percent are sitting in each longer side, ठीक है, हमने ये बैठा लिया। अब क्या बोल रहा है आगे, P sit second right of L. अब मैं क्या करूँगी, लिख लूँगी इन्फॉर्मेशन को, ठीक है, कि पी क्या है, सेकेंड राइट पे है किसके, एल के, ठीक है। P sit second right of L. अब क्या बोल रहा है, who sits opposite to Q, मतलब एल की बात हो रही है, एल अपोजिट है क्यू के, पी है एल है, फिर दिया हुआ है हु, तो ये हु किसके लिए यूज़ हो रहा है, एल के लिए, तो हमने लिख लिया एल क्या है, अपोजिट है क्यू के, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, R is third left of N, इसने बोल दिया आर क्या है, थर्ड लेफ्ट पे है एन के, ठीक है। तो हमने क्या किया, इसे नोट कर लिया कि आर क्या है, थर्ड लेफ्ट पे है एन के। अब आर दिया है, एन दिया है, उसके बाद कॉमा दिया है, उसके बाद क्या लिखा हुआ है, कुछ इन्फॉर्मेशन, तो ये इन्फॉर्मेशन किसके लिए यूज़ हो गई, आर के लिए, ठीक है। तो अब क्या लिखा हुआ है हम पढ़ लेते हैं। आर के लिए क्या लिखा हुआ है, आर कहाँ है, सेकेंड राइट पे है किसके, ओ के, ठीक है। अब आगे क्या लिखा, O sit set smaller set. अब इसने बता दिया कि ओ कहाँ बैठा हुआ है, छोटे वाले सेट पे, सेंटर की ओर है, तो हमने यहाँ पे एक फिक्स कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पे मैं दो डायग्राम बनाऊंगी क्या, नहीं, क्योंकि यहाँ पे तो एक ही व्यक्ति और एक को हमने क्या किया, बैठा दिया। आप उसे बैठाइए इस साइड या आप उसे बैठाइए इस साइड, दोनों तरीके से डायग्राम सेम आएगा, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, देखो इतना हो गया। अब क्या बोल रहा है, M is not the neighbour of Q. M क्या है, पड़ोसी नहीं है, किसका पड़ोसी नहीं है भैया, क्यू का। क्यू के आसपास ये बंदा नहीं दिखेगा, ठीक है, कौन नहीं दिखेगा, एम। अब हमारी इन्फॉर्मेशन कंप्लीट हो गई, ठीक है। तो अब मैं क्वेश्चन को स्टार्ट कर सकती हूँ क्या, बिल्कुल कर सकती हूँ। कौन सी इन्फॉर्मेशन से, ये वाली इन्फॉर्मेशन से, ठीक है, क्योंकि इसमें ओ के बारे में हमें बता रखा है। ओ, ओ के सेकेंड राइट पे कौन है, आर है, तो ये ओ का लेफ्ट साइड हो जाएगा, ये ओ का राइट साइड हो जाएगा, ठीक है। तो राइट साइड पे लेना है हमें, तो हम किस तरफ जाएंगे, राइट तरफ जाएंगे, ठीक है। ओ के सेकेंड राइट पे ये फर्स्ट राइट और ये सेकेंड राइट पे कौन आ गया, आर आ गया, ठीक है। तो ये हो गया। अब क्या बोल रहा है, एन के थर्ड लेफ्ट पे कौन है, आर है, तो एन कहाँ कहाँ पे आ सकता है, एक दो तीन एन यहाँ पे, एक दो तीन एन यहाँ पे। अगर मैं ये वाला ले लूँ तो ये क्या हो जाएगा, एन का राइट साइड, और मुझे राइट पे चाहिए क्या, नहीं, तो मैं किस तरफ लूँगी, ये वाले एन को लूँगी, ठीक है। मैं कौन से एन को लूँगी, वाले एन को लूँगी। अब एन के थर्ड लेफ्ट पे क्या चाहिए मुझे, आर, तो एन के थर्ड लेफ्ट पे आर आ रहा है क्या, ये एन है, ये एन का लेफ्ट साइड, एक दो तीन, थर्ड लेफ्ट पे आर आ रहा है, बिल्कुल अरेंज हो गया हमारा, ठीक है। अब चलते हम आगे ये दो इन्फॉर्मेशन हो गई। अब आर ओ और एन से रिलेटेड और कोई इन्फॉर्मेशन पी एल क्यू से है, एम और क्यू से नहीं है। अब देखो अब क्या करूँगी मैं, अब मैं कर सकती हूँ दो इन्फॉर्मेशन का यूज़, ठीक है। अब मुझे पता है एल अपोजिट है क्यू के, ठीक है, तो एल यहाँ पे आना है क्या, नहीं, एल तो अपोजिट हो जाएगा ओ के, मतलब एल यहाँ पे नहीं आएगा, ठीक है। एल यहाँ पे आएगा क्या, नहीं आएगा, एल अपोजिट हो जाएगा क्योंकि एन के, मुझे तो चाहिए क्यू के। एल यहाँ पे आएगा क्या, नहीं, क्यों, एल अपोजिट हो जाएगा आर के, मुझे तो चाहिए क्यू का। अब एल के लिए केवल दो ही प्लेस बचती है, एक ये और दूसरी ये, ठीक है, दो ही प्लेस बचती है, एल और एक ऊपर साइड और एल एक बार नीचे साइड, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, इतनी इन्फॉर्मेशन हमने लिख ली, अब हम क्या करेंगे, देखो एल को अगर मैं ये वाली साइड ले लूँ, ठीक है, तो एल के अपोजिट पे कौन आ जाएगा, यहाँ पे मैंने ले लिया क्यू, ठीक है। अब एल क्यू के अपोजिट तो आ गया, अब एल के सेकेंड राइट पे पी चाहिए, तो ये क्या है सेंटर की ओर, तो इसका राइट साइड, ये फर्स्ट राइट और ये सेकेंड राइट पे पी पे, तो पी यहाँ पे आ पाएगा क्या, नहीं, यहाँ तो क्यू बैठा, तो यहाँ पे एल बैठेगा क्या, नहीं, तो एल कहाँ पे लेना पड़ेगा मेरे को, एल कहाँ पे लेना पड़ेगा, यहाँ पे, ठीक। अब एल के अपोजिट में क्यू बैठा लूँगी, एल सेंटर की ओर देख रहा है, तो ये क्या हो जाएगा इसका लेफ्ट साइड, ये उसका राइट साइड, ठीक है। तो राइट साइड पे मैं क्या ले लूँगी, सेकेंड राइट पे पी ले लूँगी, ठीक है। तो ये दोनों क्या हो गया, इससे अरेंज हो गया। अब क्या बचा, एम नेबर नहीं है क्यू का, मतलब एम अगर यहाँ पे नहीं आएगा तो एम कहाँ पे आ गया, यहाँ पे। बचा कौन, कौन कौन लिखा हुआ था, एल एम हो चुके हैं, एन ओ हो चुके हैं, पी क्यू हो चुके हैं, आर हो चुका है, एस बचा तो एस यहाँ पे अरेंज हो जाएगा, ठीक है। अब ये क्या हो गया, हमारा डायग्राम कंप्लीट हो गया, ठीक है। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से हमने इन्फॉर्मेशन का यूज़ करके हमने क्या किया, इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया, ठीक है। जब भी इस टाइप का डायग्राम आएगा आपको कभी भी दो डायग्राम बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन में कभी भी दो डायग्राम बनाने की ज़रूरत नहीं है, ये एक ही डायग्राम से क्या हो जाएगा, हमारा सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। अगर कहीं पे ऐसा हो कि कुछ इन्फॉर्मेशन ऐसी दी हुई हो जिसकी वजह से हमें दो डायग्राम बनाना पड़े, तो हम वहाँ पे बिल्कुल दो डायग्राम बनाएंगे, ठीक है। तो चलिए सेशन को अब हम यहाँ पे एंड अप करते हैं, ठीक है। दो क्वेश्चन आज हमने कर लिए इनसाइड वाले, कल हम पढ़ेंगे आउटसाइड वाले, ठीक है। अगर आप लोग के लिए यह वीडियो हेल्पफुल है तो प्लीज़ इसे मैक्सिमम शेयर कीजिएगा, जितना हो सके उतने लोगों को जोड़ने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing, thank you and bye bye.